एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। सातों भाई अपनी बहन के साथ ही भोजन करते थे।
कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को बहन ने करवा चौथ का व्रत रखा।
बहन ने निराहार व्रत किया और वह नाना प्रकार के भोग्य पदार्थ प्रसाद के लिए बनाए।
जब भोजन का समय हुआ तब भाइयों ने अपनी बहन को भोजन के लिए बुलाया। ने कहा कि जब चांद उदय होने पर चंद्रदेव के दर्शन करके चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पूजन करके ही मैं भोजन करूंगी। भाइयों ने सोचा कि इस तरह तो हमारी प्यारी बहन भूखी रहेगी। इस कारण एक भाई ने एक हाथ में दिया लिया और एक हाथ में छलनी लिया और शाम के समय एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ गया और दिया जलाकर छलनी में ढक दिया और स्वयं छिप गया। भाइयों ने बहन से कहा कि चांद उदय हो गया। बहन ने भाभियों से भी कहा कि चांद निकल गया, चल कर अर्घ दे दे। भाभियों ने कहा कि चांद तो दो घड़ी रात बीतने पर निकलेगा, हम तो तभी अर्घ देंगे जब चांद उदय होगा। कुछ बहन कुछ नहीं समझी और अपने नादानतावश बनावटी चांद को अर्घ देकर भाइयों के साथ भोजन करने बैठ गई। के कारण जैसे ही बहन ने रोटी का एक कौर मुंह में डालने लगी तो उसमें बाल निकल आया, दूसरे में पत्थर निकला और जैसे ही तीसरा कौर मुंह में डाला तो बहन के ससुराल से बुलावा आया कि उसका पति बहुत बीमार है, जल्दी से भेज। कर बहन जल्दी से ससुराल जाने के लिए तैयार हो गई। जाते समय माँ ने साड़ी के पल्ले में एक सोने का टक्का बांध दिया और सलाह दी कि जो भी रास्ते में मिले उसके पैर छू लेना और सौभाग्यवती रहने का आशीर्वाद मांगना। सात भाइयों की बहन बनी रहो। ससुराल पहुंची तब वहां पर दरवाजे पर ननंद खड़ी थी। बहन ने अपनी ननंद के पैर छुए। तब ननंद ने कहा कि सुपुत्री हो, सात पुत्रों की माता हो और तेरे भाइयों को सुख मिले। यह बात सुनकर जो सोने का टक्का माँ ने साड़ी के आंचल में बांधा था वो बहन ने अपनी ननंद को खोल कर दे दिया। अंदर गई तो सास ने कहा कि ऊपर मुंडेर है, वहां पर जाकर बैठ। जब वो ऊपर गई तो देखा कि उसका पति मरा पड़ा है। यह देखकर वह रोने लगी। इस तरह भूख प्यास छोड़कर वर्ष भर तक अपने पति को लेकर बैठी रही। प्रत्येक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को चौथ माता आती और कहती, करवे ले लो। और भूख लगे तो भाइयों के साथ जाकर भोजन कर लो।
इस तरह कहते कहते आश्विन मास अर्थात कंवार मास में चौथ माता आई और कहने लगी कि बहन, तुम्हारे ऊपर चौथ माता नाराज हुई है, वही तुम्हारा सुहाग तुम्हें वापस देंगी। तुम उनके पैर पकड़ लेना, जब तक तुम्हारे पति को जीवित न कर दे तुम उनके पैर मत छोड़ना। यह कहकर आश्विन मास की चौथ माता चली गई। बाद में कार्तिक मास की चौथ माता आई और गुस्से में बोली, भाइयों की दुलारी करवे ले लो। दिन में चांद उगता है, करवे ले लो। ज्यादा भूख लगने वाली करवे ले लो। तब साहूकार की बेटी चौथ माता के पैर पकड़कर बैठ गई और रोने लगी। हाथ जोड़कर प्रार्थना व विनती करने लगी कि चौथ माता, मेरा सुहाग आपके हाथों में है, आप मुझ पर अपनी कृपा करिए, मेरा पति जीवित करिए, आपको मेरा सुहाग देना ही पड़ेगा। इस प्रकार साहूकार की बेटी अनुनय विनय करने लगी और कहने लगी कि मुझसे जो व्रत को दूषित करने की भूल हुई है उसे आप क्षमा करें। चौथ माता साहूकार की बेटी पर प्रसन्न हो गई और अपनी आंखों से काजल, नाखूनों से मेहंदी और मांग से सिंदूर दिया। माता की कृपा होते ही साहूकार की बेटी का पति जीवित हो गया। जीवित होते ही पति बोला कि मैं बहुत गहरी नींद में सोया। साहूकार की बेटी ने सामर्थ्य अनुसार सामग्री जुटाकर चौथ माता का पूजन किया और चौथ माता से सुहाग का आशीर्वाद मांगकर सास के पैर छुए और साथ ही सौभाग्यवती स्त्रियों के पैर छूकर सौभाग्यवती रहने का आशीर्वाद प्राप्त किया।
हे चौथ माता, जैसा साहूकार की बेटी को सुहाग दिया वैसा सबको देना, मेरे को भी और सब परिवार वालों को।